सभी को मेरा नमस्कार। मैं doctor Rashmi Singh, assistant professor, department of education, S S Khanna girls degree college, university of Allahabad. और आज की हमारी बातचीत का विषय एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आप Education के स्टूडेंट हों, स्टैटिस्टिक्स के हों, आप साइकोलॉजी के हों, हम सबको नॉर्मल प्रोबेबिलिटी कर्व के बारे में पढ़ना पढ़ाना होता है, जानना होता है, इसके बारे में हमसे सवाल पूछे जाते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक और बहुत बेसिक टॉपिक है। अगर ये चीज़ हम समझ जाएँगे तो आगे की बहुत सारी चीज़ें समझने में आपको आसानी होगी। <coughs> तो शुरू करते हैं। सबसे पहले join my Telegram group Explore Education for further communication with me. My lecture will be bilingual. Subscribe my channel and this video will be useful for various types of teaching examinations. Okay, so let's start. First of all, normal probability curve जानने से पहले हम सामान्य प्रायिकता वक्र, हिंदी में बोलेंगे उसको सामान्य प्रायिकता वक्र, प्रायिकता प्रोबेबिलिटी के लिए। तो सबसे पहले जानें कि प्रोबेबिलिटी क्या है। क्या <coughs> सॉरी, प्रोबेबिलिटी मतलब प्रायिकता, प्रायिकता, प्रायिकता उसकी हिंदी मतलब कितना संभावितता है कि वो चीज हो सकती है, वो चीज मतलब कोई भी घटना। It is a measure of the likelihood that an event will happen, मतलब कितनी संभावना है हम अगर हम ये नाप सकें कि कोई घटना घटेगी। It is quantified as number between zero and one. इसको अगर हम अंकन करें, इसका अगर हम इसका क्वांटिफिकेशन करना चाहें तो हम इसको शून्य और एक के बीच में प्रोबेबिलिटी सेट कर सकते हैं। अगर शून्य प्रोबेबिलिटी है इसका मतलब कि वो काम नहीं होगा, शून्य प्रोबेबिलिटी मतलब नहीं ही होना है। <coughs> और वन है तो सर्टेनिटी, यानी कि आप निश्चितता के साथ कह सकते हैं कि फला पर्टिकुलर इवेंट घटना हो जाएगी। The higher the probability of an event, the more certain we are that event will happen. जितनी ज्यादा प्रोबेबिलिटी होगी किसी घटना की, उतने ज्यादा हम सुनिश्चित हो सकते हैं, उतना हम, अ, पक्के हो सकते हैं कि वो घटना होगी। हम्म, तो ये तो हुई प्रोबेबिलिटी। अब आते हैं नॉर्मल प्रोबेबिलिटी कर्व पे। तो हम ये जानें कि मोस्ट ऑफ द थिंग्स, हमारे आसपास जितने भी हमको ज्यादातर चीजें दिखाई देती हैं, जैसे बुद्धि, लोगों की बुद्धि, वेल्थ, धन दौलत, ब्यूटी, सौंदर्य, हाइट, आपकी ऊंचाई, etcetera are quite equally distributed. अगर हम उसका वितरण देखें समाज में, सोसाइटी में, तो हमको ऑलमोस्ट इक्वल दिखता है। इक्वल इन द सेंस कि लगभग हमको मैक्सिमम लोग नॉर्मल आईक्यू के मिलते हैं, मैक्सिमम लोगों के पास, अ, नॉर्मल वेल्थ है, कम लोग हैं जो बहुत धनी हैं और कम लोग हैं जो बहुत गरीब हैं। उसी तरह से ब्यूटी का भी मापदंड देखिए, हाइट का मापदंड देखिए, जनरल पांच से साढ़े पांच पाँच फीट के आसपास हमको लड़कियाँ मिल जाती हैं भारतीय समाज में, साढ़े पाँच से छह फीट के अंतर्गत साढ़े पाँच पाँच, छह, पाँच, आठ तक हमको लड़के मिल जाते हैं। बहुत कम और बहुत लंबी हाइट के लड़के, लड़कियाँ कम मिलते हैं समाज में। तो कोई भी इस तरीके का जो एट्रीब्यूट है, उसका डिस्ट्रीब्यूशन इक्वल होता है, पहली बात। There are quite a few people बहुत थोड़े लोग ऐसे होते हैं who deviate जो विचलन शो करते हैं नोटिसेबली नोटिस करने योग्य विचलन। थोड़ा बहुत तो सभी विचलन शो करते हैं, पर नोटिस मतलब आप नोटिस कर सके उस चीज़ को फ्रॉम एवरेज आइदर अबव और बिलो it मतलब जो माध्य है, जो नॉर्मल है, जो नॉर्मेलसी है, उससे डेविएशन ऐसा जिसको नोटिस किया जा सके करने वाले लोग बहुत कम होते हैं, या तो दोनों ही दशाओं में, दोनों ही दिशाओं में, या तो प्लस या माइनस फिर if we plot such a distribution on a graph paper अगर इस तरीके के वितरण को हम ग्राफ पेपर पे प्लॉट करें, किस तरीके के वितरण को? जहाँ पे नॉर्मल लोगों की संख्या ज़्यादा है और डेविएट करने वाले लोगों की संख्या कम है। We get a bell shaped curve हमको एक घंटी नुमा आकृति मिलती है जिसको कि हम नॉर्मल कर्व कहते हैं। ओके फिर if we flip a coin अगर हम एक सिक्का उछालें एंड प्लॉटेड इट्स प्रोबेबिलिटी और चांस सक्सेस होने से ग्राफ पेपर और अगर हम ये संभावना मतलब मान लीजिए हेड आएगा टेल आएगा, या उसकी चांस हमने माना कि हेड आने की क्या प्रोबेबिलिटी है टेल आने की क्या प्रोबेबिलिटी है, इसको अगर हम ग्राफ पेपर पे प्लॉट करें, इसकी प्रोबेबिलिटी को तो ये एक फ्रीक्वेंसी कर्व हमको मिलता है जो कि क्लोजली रिजेंबल करता है नॉर्मल कर्व से। इसलिए इसको भी it is also मतलब इसको नॉर्मल प्रोबेबिलिटी कर्व के नाम से या मोस्ट पॉपुलरली N.P.C के नाम से जाना जाता है। ओके ये है इसका शेप मैक्सिमम पॉपुलेशन ये देखिए, अगर ये वाला हम इस हिस्सा ले लें, ये एरिया ले लें तो मैक्सिमम पॉपुलेशन यहाँ लाई कर रही है, यहाँ पे भी है थोड़ी थोड़ी कम है, और ये जो मैक्स नोटिसेबली डेविएशन का जो हिस्सा है, ये ये देखिए कितना कम है। Okay then it was sorry it was derived by Laplace and Gauss independently अलग अलग उन्होंने प्रयोग कर रहे थे और उन्होंने इसको डिराइव किया। They also named it curve of error उन्होंने इसको कर्व ऑफ़ एरर भी कह सकते हैं। त्रुटि का भी कर्व कहा जा सकता है। कैसे? Where error is used in the sense of a deviation from the normal जहाँ पे कि एरर किस सेंस में यूज़ किया जाएगा? डेविएशन के सेंस में। यानी कि हम नॉर्मल से, माध्य से एवरेज से कितना विचलित हैं, वही डेविएशन <coughs> हो जाएगा, उसी को हम त्रुटि भी कह सकते हैं। In the honour of Gauss Gauss साहब के सम्मान में it is known as also known as Gaussian curve इसको गॉसियन कर्व भी कहा जाता है। Okay then The normal curve takes into account the law which states that the greater the deviation from the mean or an average, the less frequently it occurs. यानी इसका एक नियम क्या कहता है? ये कहता है कि जितना ज़्यादा हम डेविएशन शो करेंगे मीन से या एवरेज से उतना कम वो होगा। The less frequently it occurs मतलब कि डेविएशन कम होता है और नॉर्मल से ज़्यादा मिलती है। फिर फॉर एग्ज़ाम्पल इन टर्म्स ऑफ इंटेलिजेंस अगर हम आईक्यू के ही टर्म में देखना चाहें, it is rare to find people with very low और वेरी हाई इंटेलिजेंस, है ना। जैसे कि हमने बात की, मतलब एक्स्ट्रा इंटेलिजेंस एकदम हाई 160 के अबव हमको कम मिलेगा, और वैसे ही हमको 40-50 से नीचे कम मिलेगा। मैक्सिमम लोग हमको आप समझ सकते हैं 90 से 110 की रेंज में मिल जाएंगे। It is normally distributed in the population. ये जनसंख्या में इसका वितरण क्या है, नॉर्मल होता है। ओके, तो ये तो बात हुई नॉर्मल प्रोबेबिलिटी कर्व की। और क्या बात इसके बारे में जानने की, characteristics इसकी अक्सर थियोरेटिकल भी और आपसे ऑब्जेक्टिव भी सवालों में पूछा जाता है। सबसे बड़ी बात कि द N.P.C is symmetrical, ये सममित वक्र है। सममित यानी कि दोनों तरफ बराबर है। जैसे कि अगर आप इसमें देखें, अगर हम इसको मिडल पोर्शन ले लें, ये वाली <coughs> रेड लाइन को, तो जितना पोर्शन इधर है उतना ही पोर्शन इधर है। तो मतलब क्या हुआ कि size, shape and slope of the curve on one side of the curve is identical to that of the other. एक अगर हम माध्य ले लें, एक बीच की लाइन ले लें, तो दोनों तरफ के हिस्से एक दूसरे के समान हैं। The normal curve is unimodal, इसमें सिर्फ एक मोड आता है। जितने लोग मीन मीडियन मोड के बारे में जानते हैं, वो मोड का क्या मतलब होता है, बहुलक। बहुलक का क्या मतलब होता है, जितना फ्रीक्वेंटली वो टर्म आ रहा है, वो अंक आ रहा है। तो यूनिमोडल का मतलब सिर्फ एक पॉइंट कर्व में ऐसा है जिसकी मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी, और वो कौन सा है, मिडिल पॉइंट, जो हाईएस्ट ऊंचाई पर है। फिर mean, median and mode coincide, आपके N.P.C में मीन, मीडियन और मोड तीनों एक ही हैं, यानी कि मीन जो है वही मीडियन है और वही मोड है, इसीलिए वो मिडिल पॉइंट पे आता है, इसीलिए वो सममित है, इसीलिए वो बाई, बाइलेटरल है, इसीलिए सिमेट्रिकल है। ओके, और खास बात इसकी, the normal curve is asymptotic to the x axis, यानी कि जो हॉरिजॉन्टल एक्सिस है उससे एसिम्प्टोटिक है, मतलब कभी भी उसको टच नहीं करेगा। जैसे ये देखिए, ये देखिए, ये इतना छोटा सा अंतर यहाँ रह गया ना, ये इतना सा अंतर यहाँ पे भी इतना सा, ये कभी इसको टच नहीं करेगा, इसी तरीके से पैरेलल इसके चलता जाएगा। हम्म, और बाइलेटरल मतलब कि दोनों तरफ ये क्या कह सकते हैं, मिरर इमेजेस हैं। हम्म, फिर greater percent greater percentage of cases at the middle of the distribution, जो वितरण का मध्य पोर्शन है, मध्य भाग है, उसमें सबसे ज्यादा प्रतिशत हमको केसेस मिलते हैं। और to find out deviations from the mean, standard deviation of the distribution is used as a unit of measurement. अगर हमको मीन से डेविएशन नापना हो तो हमको स्टैंडर्ड डेविएशन को हम इकाई मानते हैं, मतलब एक स्टैंडर्ड डेविएशन अबव, एक standard deviation below, two S D above, two S D below, three S D above, three S D below, इस तरीके से। The curve extends on both three standard deviations, और इसके मान कहां तक लिए जाते हैं, तीन स्टैंडर्ड डेविएशन अबव और तीन स्टैंडर्ड डेविएशन बिलो तक ये कर्व फैला हुआ है। तो ये कुछ खास इसके characteristics हैं जो आपको पता होने चाहिए, याद होने चाहिए। ओके।
Then area under N.P.C, ये भी सुनिश्चित है, पूर्व निर्धारित है और आपको पता होना चाहिए, याद होना चाहिए। कैसे? 50% of the scores above the mean and 50% below. इसका डायग्राम आपको नेक्स्ट स्लाइड में मिलेगा। 50% स्कोर्स ऊपर है और 50% बिलो है। Okay, approximately 34% between the mean and 1 SD above mean, यानी कि एक एसडी यानी कि एक स्टैंडर्ड डेविएशन ऊपर भी 34% है और एक स्टैंडर्ड डेविएशन नीचे भी 34% है, लगभग, मतलब 34.13 है वैसे। देन तो इसको क्या कह सकते हैं कि approximately 68% of all, all scores occur between the mean and plus minus 1 SD, यानी कि 0 से <coughs> 1 SD above और 1 SD below के बीच में कितने प्रतिशत स्कोर हैं? 68%। इसी तरह से 2 SD ऊपर 2 SD के नीचे कितने हैं? 95%। 3 SD ऊपर 3 SD नीचे कितने हैं? 99%। तो the area on the normal curve between 2 and 3 SD above and 2 and 3 SD below the mean are known as tails. ये अभी आपको नेक्स्ट डायग्राम में दिखाती हूँ। Normal curve has two tails, क्यों? क्योंकि दोनों तरफ जा रहा है। इसी को कहते हैं इंपीरिकल रूल इन स्टैटिस्टिक्स। क्या कहते हैं इसको? इसको अड़सठ, पंचानवे और निन्यानवे दशमलव सात का रूल भी कहा जाता है। क्या कहता है ये रूल? कि नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन के लिए one S D plus minus one S D के बीच में कितना प्रतिशत है? अड़सठ, प्लस प्लस माइनस टू के बीच में है पंचानवे और प्लस माइनस थ्री के बीच में है निन्यानवे दशमलव सात प्रतिशत केसेस, प्रतिशत स्कोर। तो ये एकदम तय है, सुनिश्चित है और इसको इंपीरिकल रूल के नाम से भी जाना जाता है। तो ये आपको पता होना चाहिए। ओके, ये देखिए, <clears throat> इसे आप समझ जाएँगे बेहतर। ये देखिए नॉर्मल बेल शेप्ड कर्व है, ये मैं कह रही थी ना, ये जीरो हो गया आपका, प्लस वन सिग्मा यानी कि प्लस वन स्टैंडर्ड डिविएशन यानी एक स्टैंडर्ड डिविएशन ऊपर, और ये माइनस वन सिग्मा यानी कि एक स्टैंडर्ड डिविएशन बिलो। एवरेज, हम एवरेज से विचलन शो कर रहे हैं और ये हिस्सा कितना है? चौंतीस दशमलव एक तीन, चौंतीस दशमलव एक तीन, यानी कि plus minus one S D के बीच में कितना है? <coughs> अड़सठ दशमलव दो छह, इसीलिए अप्रोक्सीमेटली अड़सठ कहा जा रहा है। उसी तरह से वन सिग्मा और टू सिग्मा के बीच में कितना है? तेरह दशमलव पांच नौ प्रतिशत, और उसी तरह से माइनस वन सिग्मा और माइनस टू सिग्मा के बीच में कितना है? तेरह दशमलव पांच नौ। तो तेरह दिन छब्बीस अड़सठ में आप जोड़ देंगे दशमलव के संग मिला के तो वही कितना हो जाएगा? पंचानवे। इसीलिए कहा जा रहा है कि प्लस टू सिग्मा और माइनस टू सिग्मा के बीच में नाइन्टी फाइव परसेंट केसेस लाई करते हैं। उसी तरह से two point one four, two point four one four और जुड़ेगा तो हो जाएगा नाइन्टी नाइन पॉइंट सेवन। इसीलिए कहा जा रहा है कि प्लस थ्री सिग्मा और माइनस थ्री सिग्मा के अंतर्गत निन्यानवे दशमलव सात केसेस आ जाते हैं। इसीलिए जो टेल बची है, इसी को कहा जाता है ना टेल है, ये भी टेल है। ये देखिए एसिम्प्टोटिक है, ये इतना अंतर है, हमेशा ये अंतर बरकरार रहेगा। और ये कहा जा रहा है कि रेयरेस्ट केसेस है यहाँ जो कि प्लस थ्री सिग्मा से ऊपर है और माइनस थ्री सिग्मा के नीचे। ओके, फिर ये देखिए, आप इसी से, इसी टेबल से हमको क्या क्या पता चल सकता है? परसेंटाइल भी पता चल सकता है। ये देखिए, जो आपका ज़ीरो मीन है परसेंटाइल में वो क्या होगा? पचास, क्योंकि परसेंटाइल हम वितरण कहाँ से मान रहे हैं? सौ तक वितरण मान रहे हैं। तो मध्य कहाँ आया? <coughs> पचास पे। इसी को आप जेड स्कोर में तब्दील कर सकते हैं। हमने अभी अभी जेड स्कोर पढ़ा था जेड स्कोर का मीन कितना था? ज़ीरो। स्टैंडर्ड डेविएशन कितना था? वन। तो देखिए, ये ज़ीरो है और plus one standard deviation minus one standard deviation. उसी तरह से टी स्कोर का फॉर्मूला क्या था? T is equal to fifty plus ten Z. तो फिफ्टी हो गया आपका ये, यानी कि क्या फिफ्टी हो गया माध्य और स्टैंडर्ड डिविएशन कितना हो गया दस। उसी तरह से आप इसको स्टेनाइन में भी विभक्त कर सकते हैं। स्टेनाइन किसको कहा जाता है? स्टैंडर्ड नाइन का ही कंडेंस्ड फॉर्म है स्टेनाइन। और स्टेनाइन में चूँकि एक से लेकर नौ तक है तो इसका भी मध्य कहाँ आएगा? पाँच पे आएगा। परसेंटेज अगर स्टेनाइन में देखें तो बीस प्रतिशत केसेस यहाँ है, फिर इधर चार, सत्तर, सात, बारह, सत्रह, बीस, इधर से बीस, सत्रह, बारह, चार चार। समझ में तो ये आपका नॉर्मल बेल शेप्ड कर्व है, ये प्रतिशत हैं, ये आपको याद होना चाहिए क्योंकि जब आपसे थियोरेटिकल सवाल पूछा जाएगा, कहा जाएगा describe NPC and discuss characteristics of NPC, तो आपको ये विद डायग्राम दिखाना पड़ेगा। या सवाल <coughs> जब ऑब्जेक्टिव पूछेगा कितना केस लाई करता है ज़ीरो से प्लस माइनस वन के बीच में, प्लस माइनस टू के बीच में, प्लस माइनस थ्री के बीच में, और स्टेनाइन, जेड, टी सब कुछ आपको याद होना चाहिए। ओके, और देखिए क्या है इसमें, Skewness, यानी कि हमेशा जो आपका कर्व है वो सममित नहीं होता है, कभी-कभी असममित भी होता है। तो क्या करें, measure of how much the probability distribution of a random variable deviates from the normal distribution, यानी कि अगर हम ये नापें कि नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन अगर नहीं है, कितना विचलन कर रहा है, तो उसको हम Skewness कहते हैं। The nature and extent to which symmetry is absent, sorry, इसमें क्या होता है, सममितता नहीं होती है, या आप कह सकते हैं दूसरे शब्दों में ये असममित है। A distribution is skewed when the mean and median fall at different points in the distribution. भाई हमारा सममित क्यों था नॉर्मल प्रोबेबिलिटी कर्व में, क्योंकि मीन और मीडियन के बीच में कोई अंतर नहीं था, दोनों एक ही बिंदु पे थे। लेकिन जब, इसीलिए नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन में Skewness क्या है, जीरो है, लेकिन मीन और मीडियन जब अलग अलग लाई करेंगे तो दोनों अलग अलग जगह पर आएँगे तो हमारा कर्व सममित नहीं बनेगा और उसी को स्क्यूड कर्व कहते हैं। तो ये दो तरीके का हो सकता है, positive as well as negative. देखते हैं पॉजिटिव एंड <coughs> नेगेटिव Skewness. ये देखिए, ये पॉजिटिवली स्क्यूड है ये वाला, ये नेगेटिवली स्क्यूड है, इसमें ये पहले ही आके झुक गया और इधर दूर तक जाके झुका है। तो दोनों की अलग अलग डेफिनेशन है, इसका फॉर्मूला भी है निकालने के लिए। पॉजिटिव को क्या कहते हैं, जब relatively few of the scores fall at the high end of the distribution. देखिए few of the scores fall at the high end, high end पे देखिए कम स्कोर आ रहे हैं, और जबकि नेगेटिव में क्या है, few of the scores fall at the low end of the distribution. हमारे यहाँ लो एंड पे फ्यू केसेस आ रहे हैं ना।
तो ये पॉजिटिव और नेगेटिव Skewness हो गई। पॉजिटिव Skewness क्या दिखाती है कि रिजल्ट में indicate that the test was too difficult. अगर डिफिकल्ट टेस्ट है, ज्यादा डिफिकल्ट है, इसीलिए हाई एंड पे कम स्कोर आ रहे हैं, तो ये पॉजिटिवली स्क्यूड है। अगर सरल है तो हाई एंड पे लो एंड पे कम आ रहे हैं, तो नेगेटिवली स्क्यूड है। और फॉर्मूला क्या है इसका निकालने का, skewness is equal to three into mean जो भी है में से मीडियन घटाएंगे और स्टैंडर्ड डेविएशन से भाग देंगे और तीन से गुणा करेंगे, तब हमारा Skewness आता है। ये फॉर्मूला है। तो इतने फॉर्मूले स्टैटिस्टिक्स में इन्वॉल्व होते हैं, आप उसको याद करेंगे तो आप तुरंत उसके सवाल का हल कर पाएंगे, वरना उसमें चार ऑप्शन दिए रहेंगे, आपको सिर्फ फॉर्मूला नहीं पता होगा, इसलिए आप कभी मतलब तुक्के में सही लग जाए तो लग जाए, वरना आप गेस सही नहीं कर सकते। फॉर्मूला ही पूछ लिया जाएगा या फॉर्मूले पे आधारित सवाल पूछे जा सकते हैं। तो Skewness will be positive, धनात्मक आती है कब, when the value of mean is higher than the median. अगर माध्य का मान माध्यिका के मान से ज्यादा है तो Skewness पॉजिटिव आती है एंड वाइस वर्सा। और उसी तरह से अगर मीन का मान मीडियन से कम है तो Skewness नेगेटिव आएगी। तो ये सब कुछ आपको बार बार पढ़ना समझना पड़ेगा, तब आप समझ पाएंगे बेहतर। फिर Kurtosis होता है, जैसे Skewness होता है उसी तरह से Kurtosis होता है। इसमें क्या बात हो रही है, steepness of distribution in centre, यानी कि ये जो बीच का ढलान है, स्टीपनेस है, उसमें कहीं कहीं कुछ कुछ दिक्कत आ रही है। कैसे, अगर ये प्लेटिकर्टिक है, ये देखिए पहला वाला जो कर्व बन रहा है प्लेटिकर्टिक, क्यों, क्योंकि रिलेटिवली फ्लैट फ्लैट <coughs> है, चपटा है थोड़ा। फिर मीजोकर्टिक तो ठीक आ रहा है समवेयर इन द मिडिल, लेकिन लेप्टोकर्टिक में देखिए ये इतना ऊपर चला गया, somewhere in the relatively peaked, इसको ऊंचा शिखर मिल गया है। तो इसके लिए भी मेजरमेंट का फॉर्मूला है, Kurtosis आप निकाल सकते हैं। फॉर्मूला है क्यू, क्यू का मतलब क्वार्टाइल डेविएशन, पी का मतलब परसेंटाइल, तो quartile deviation upon P ninety minus P ten करेंगे तो आपको Kurtosis की वैल्यू मिलेगी। तो फॉर the normal curve, जो हमारा नॉर्मल प्रोबेबिलिटी कर्व होता है, उसके लिए निकाली जा चुकी है Kurtosis की वैल्यू, डिफाइंड है, सबको पता होती है, आपको भी पता होनी चाहिए कि नॉर्मल कर्व के लिए <coughs> Kurtosis का मान शून्य दशमलव दो छह तीन होता है। और जब वैल्यू ऑफ Kurtosis दशमलव दो छह तीन से कम होगी तो हमारा कर्व कैसा बनेगा, लेप्टोकर्टिक बनेगा। जब दो दशमलव दो छह तीन से ज्यादा मान आएगा तो कर्व हमारा प्लेटिकर्टिक बनेगा। ओके, तो Skewness और Kurtosis क्या है कि जब हमारा कर्व सममित नहीं है, तो इन दोनों के कारण क्या है, क्या हो सकता है कारण कि हम स्क्यूड कर्व मिला या हमको Kurtosis मिल गई, क्यों? <coughs> सॉरी, यदि सैंपल बायस्ड हो, हम्म, सैंपल में नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन नहीं होगा तो बायस्ड सैंपल है तो हमको Skewness या Kurtosis मिलेगी, या अनसूटेबल या पुअरली मेड टेस्ट है, जो टेस्ट है वो बहुत कठिन है या बहुत सरल है या वो ठीक तरीके से नहीं बनाया गया या उसके ऑब्जेक्टिव्स क्लियर नहीं है, तो भी हमको स्क्यूड या Kurtosis मिल सकती है, Skewness या Kurtosis। फिर नॉन नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन है, अगर नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है तो भी मिलेगा। Then errors in the use of test, अगर <coughs> जो परीक्षण लिया जा रहा है, परीक्षण को प्रयोग किया जा रहा है, उसमें त्रुटियाँ क्या है? एडमिनिस्ट्रेशन में त्रुटि है। अगर प्रशासन में ही कोई गलती हो गई, हमने ठीक से एडमिनिस्टर नहीं किया, हमने इंस्ट्रक्शंस ठीक से नहीं दिए, हमने आपको ढंग से नियम नहीं बताया उसके, तो भी गलती आ सकती है इस तरीके की। या स्कोरिंग में कोई एरर है तो भी आपको स्क्यूड या Kurtosis वाला कर्व मिलेगा, नॉर्मल प्रोबेबिलिटी कर्व नहीं मिलेगा। ओके, और एक पॉइंट, एप्लीकेशन ऑफ N.P.C, कहाँ कहाँ हम N.P.C को यूज कर सकते हैं, क्या क्या फायदे हैं N.P.C से, तो बहुत सारे हैं। इसको एज ए मॉडल यूज किया जा सकता है, एक प्रतिमान की तरह से यूज कर सकते हैं। क्यों? टू कंपेयर वेरियस डिस्ट्रीब्यूशन। हमको बहुत सारे वितरण मिल जाए तो हमको कंपेयर कर लेंगे कि नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन है कि नहीं। या evaluate students performance from their scores, अगर बच्चे की जो विद्यार्थी की जो निष्पत्ति स्तर आ रहा है, जो उसका परफॉर्मेंस लेवल आ रहा है, उसका उसकी हम जांच कर सकते हैं कि वो एबव एवरेज है या बिलो एवरेज, कैसा परफॉर्मेंस किया है उसने। फिर computing percentiles and percentile ranks, अभी जो आपको हमने पीछे एक डायग्राम दिखाया था, इसी कर्व से हम जेड स्कोर निकाल सकते हैं, टी स्कोर निकाल सकते हैं, परसेंटाइल निकाल सकते हैं, तो हम सब कुछ निकाल सकते हैं। Applying the concept of standard error of measurement, देखिए ये नया concept है, इसके लिए नई बात करनी पड़ेगी, नया वीडियो बनाना होगा, आपसे दोबारा बात करनी होगी। स्टैंडर्ड एरर ऑफ मेजरमेंट का भी concept का एप्लीकेशन N.P.C से हो सकता है। Ability grouping, <coughs> plus minus plus one sigma, यानी कि मीन से प्लस वन सिग्मा वाले एक एबिलिटी ग्रुपिंग में हो जाएंगे, माइनस वन सिग्मा वाले स्टूडेंट्स एक तरफ हो जाएंगे, वन सिग्मा से टू सिग्मा वाले एक में आ जाएंगे, माइनस वन सिग्मा से माइनस टू सिग्मा वाले एक में आ जाएंगे, या जिस भी तरीके की ग्रुपिंग का आपका बेसिस हो। तो एबिलिटी ग्रुपिंग हम कर सकते हैं N.P.C के साथ। Conversion to comparable standard score, जिसकी भी बात हो रही थी, Z score, T score, C score, whatever type of standard score you can convert with the help of NPC. Then determining the relative difficulty of test items, कैसे? अगर हमको Kurtosis मिल रही है, अगर हमको Skewness मिल रही है, हमको पॉजिटिवली स्क्यूड मिल रहा है कि नेगेटिवली स्क्यूड मिल रहा है, इससे हम ये हेल्प निकाल सकते हैं, सुनिश्चित कर सकते हैं कि टेस्ट कैसा था, टेस्ट आइटम कैसे थे, रिलेटिवली ईजी थे, रिलेटिवली डिफिकल्ट थे, किस प्रकार के थे। ओके, तो N.P.C एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और बहुत इजी है, बहुत सिस्टमैटिक है। अगर आप इसको ध्यान से पढ़ेंगे तो सब छोटे-छोटे मान हैं जिसको आप याद कर लीजिए, छोटे-छोटे फॉर्मूले हैं जो याद कर लीजिए, तो बहुत सारे सवाल इसकी सहायता से हल हो जाएंगे। ओके, तो thank you. Don't forget to like and subscribe my channel and do join my Telegram group Explore Education 2. Okay, so done from my side.